अब देखिए जो बेसिक चीज़ें हैं जैसे कि सर्कल के अंदर इमेज प्लेस करना और टेक्स्ट, वो सारी हमने प्लेस कर दी हैं। अब यहाँ पर कुछ कस्टम डिज़ाइन आप देख रहे हैं, जैसे कि ये सारी शेप्स हैं या ये वाली शेप्स हैं, वो किस तरीके से ड्रॉ करनी है वो अब हम डिस्कस कर लेते हैं। तो वन बाय वन करेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि ये किस तरीके से आप ड्रॉ कर सकते हैं। तो ये ड्रॉ करना वैसे बहुत ही सिंपल है, आपको एक छोटा सा कंट्रोल के साथ सर्कल ड्रॉ कर लेना है और उसके बाद इसके अंदर कलर फिल कर लेते हैं, आउटलाइन हटा लेते हैं, तो ये आपको करना पड़ेगा। अब यहाँ पर एक लाइन है, तो लाइन क्रिएट करने के लिए आप रेक्टेंगल टूल चूज़ करें। वैसे तो यहाँ पर टू पॉइंट लाइन टूल है तो उससे भी कर सकते हैं, लेकिन मैं पर्सनली रेक्टेंगल टूल प्रेफर करता हूँ क्योंकि जब भी आपको स्केलिंग करनी होती है तो फिर लाइन टूल से प्रॉब्लम आती है और इससे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये कर लिया और इसको थोड़ा सा मुझे ऑर्डर भी चेंज करना पड़ेगा, वो हम कर लेंगे। पहले इसकी साइज़ हम थोड़ी सी कम कर लेते हैं। उसके बाद अब देखिए मैंने इसको शिफ्ट के साथ इस तरीके से क्लिक एंड ड्रैग किया है और राइट क्लिक के साथ मैं रिलीज करूँगा तो इसकी कॉपी क्रिएट हो जाएगी। कॉपी क्रिएट करने के बाद हम यहाँ से ये कलर पिक कर लेते हैं। आई थिंक कलर यहाँ फिल करना था, ओके। उसके बाद इसकी कॉपी एक बार और क्लिक करेंगे, रोटेशन और कुछ इस तरीके से बाहर क्लिक करते हैं, उसके बाद दोबारा इस तरीके से। अब देखिए ये इसके ऊपर आ रहा है तो कंट्रोल पेज डाउन सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल पेज डाउन करेंगे तो ऑर्डर में ये नीचे हो जाएगा। और उसके बाद आपको बस कॉपीज़ बनाते जाना है, कलर चेंज करते जाना है। तो इस तरीके से कलर पिक करें, कलर ड्रॉप करें और कॉपी बनाते जाएं। तो मैं इसी की एक कॉपी ले लेता हूँ। शिफ्ट के साथ क्लिक करेंगे, मल्टीपल शेप्स को सेलेक्ट कर सकते हैं और कंट्रोल पेज डाउन ऑर्डर भी चेंज करना है हमें। उसके बाद कलर को पिक करना है। अब मैं इन दोनों को सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसे हमें डिलीट करना पड़ेगा और यहाँ प्लेस करना है। तो जैसे कि केमिस्ट्री के ये जो फार्मूलाज होते हैं उसका कुछ शेप है, तो वो है ये। अब इसका मैं कलर चेंज कर लेता हूँ। अब हम इन सबको कंट्रोल जी सिलेक्शन बनाना है, कंट्रोल जी से ग्रुप कर देना है, तो ये ग्रुप हो जाएगा। अब हो गया, ठीक है। और उसके बाद आप देखेंगे तो ये इस तरीके से हमने शेप बना ली है और ये बन गई। इसी के साथ आप इसी की मल्टीपल कॉपीज़ बना सकते हैं। जैसे हमने ये किया, लेकिन इसकी डायरेक्शन ऊपर की तरफ चाहिए, यहाँ से हम मिरर कर सकते हैं और उसके बाद जहाँ आप प्लेस करना चाहें वहाँ प्लेस कर सकते हैं। तो ये हो गया। और यहाँ पर आपको ये एक शेप देखने को मिलेगी। ये क्रिएट करना तो काफ़ी इजी है।
इसे क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको एक इस तरीके से ओवल क्रिएट कर लेना है। इस तरीके से शेप क्रिएट करने के बाद जो भी आप थोड़ा बहुत चेंजेस करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। और देखेंगे आप यहाँ पर आउटलाइन आ रही है और फिल कलर नो कलर है। यहाँ पर मैं एक कीबोर्ड शॉर्टकट बता रहा हूँ, कंट्रोल शिफ्ट क्यू, जिससे कि ये जो आउटलाइन है वो एक शेप के अंदर कन्वर्ट हो जाएगी। यहाँ पर आप देखेंगे जैसे आपने रेक्टेंगल ड्रॉ किया हुआ हो उस तरीके की ये शेप देखने को मिल रही है। तो ये आउटलाइन को कन्वर्ट टू कर्व करने का ऑप्शन है कंट्रोल शिफ्ट क्यू, ये आप यूज़ करें। उसके बाद हमें इसकी कॉपीज़ क्रिएट करनी है और कॉपी क्रिएट करने के लिए आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो एंगल है 45 डिग्री है। तो मैंने इस पर एक बार दोबारा क्लिक किया और यहाँ से ऊपर आप देख सकते हैं कि जो एंगल आएगा वो यहाँ पर आएगा। मैं एक बार कंट्रोल जेड कर देता हूँ और जब ये नियर बाई 45 पहुँच जाए तो आप राइट क्लिक के साथ इसे रिलीज कर दें और इसी स्टेप को रिपीट करने के लिए आप कंट्रोल डी प्रेस कर सकते हैं। तो ये इस तरीके से रिपीट हो जाएगी और एक बार और रिपीट कर देता हूँ तो ये इस तरीके से बन गई है। अब इसके अंदर हमें सिंपल सर्कल लेने और कंट्रोल के साथ इस तरीके से सर्कल, यहाँ से रेड कलर फिल कर देता हूँ, आउटलाइन हटा देता हूँ। जब आप इसे मूव करें तो ध्यान रखें कि इसके सेंटर में एक पिन होती है, वो मूव ना हो जाए, जो कि आपको यहाँ देखने को मिल रही होगी। थोड़ा सा बाहर आप क्लिक एंड ड्रैग करेंगे तो इस तरीके से आप मूव कर सकते हैं। और ये इसका आई थिंक सेंटर है। सेंटर हम करने के लिए एक बार इसे ग्रुप कर लेते हैं, कंट्रोल जी ग्रुप, और उसके बाद इन दोनों को हम सी और ई प्रेस करके इस तरीके से सेंटर सेंटर कर सकते हैं। और ये जो इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन, प्रोटॉन जो भी हैं उन्हें आप किसी भी कलर में इस तरीके से फिल कर सकते हैं। जैसे मैं इसको येलो कर देता हूँ, इसको हम कर देते हैं रेड, और इसी तरीके से बाकियों को भी आप डिफरेंट डिफरेंट जो भी कलर्स हैं वो दे सकते हैं। तो इसमें फ़ायदा ये रहता है नए वाले वर्जन में कि सारे कलर्स जो हमने रिसेंटली यूज़ करे हों वो यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं और इनको आप फटाफट इस तरीके से पिक करके यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमने सिंबल बना लिया है और इसको भी हम एक बार कंट्रोल जी करके ग्रुप कर देते हैं। आप इस आइकन पर भी क्लिक कर सकते हैं, जैसे कि ऑब्जेक्ट जो सेलेक्टेड होंगे वो ग्रुप हो जाएंगे। और इसको जैसे कि यहाँ प्लेस करना है, एक्चुअल में प्लेस तो हमें यहाँ करना है और इसी की एक कॉपी हमें यहाँ पर भी करनी है। तो इस तरीके से आप प्लेस कर सकते हैं। अब हम इन वाली शेप्स को भी विंडो सिलेक्शन से सेलेक्ट करते हैं और यहाँ प्लेस कर देते हैं। चाहे तो आप इन्हें ग्रुप में भी रख सकते हैं और चाहे तो ऐसे भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमारी जो नेक्स्ट शेप है जो कि ये एप्पल है और इसे क्रिएट करने के लिए आपको पेन टूल का यूज़ करना पड़ेगा। पेन टूल आपको यहाँ देखने को मिलता है। किसी भी आइकन पर आप क्लिक एंड होल्ड करेंगे तो उसके ग्रुप के जो टूल्स होते हैं वो ओपन हो जाते हैं और वहाँ से आप उन्हें चूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से कर्वेचर क्रिएट करने के लिए आप पहले एक पॉइंट क्रिएट करें और उसके बाद जब आप अगर कर्वेचर क्रिएट करना चाहते हैं तो सेकंड पॉइंट पर क्लिक एंड होल्ड करना है और माउस को मूव करना है।
ऊपर की तरफ मूव करेंगे तो कर्वेचर नीचे बनता है, नीचे की तरफ मूव करेंगे तो कर्वेचर ऊपर बनता है। तो इस तरीके से आप ये कर्वेचर क्रिएट कर सकते हैं और क्लिक एंड ड्रैग, बस आपको ये मैच करना है। तो इस तरीके से मैच हो रहा है और क्लिक एंड ड्रैग। अगर आपको कुछ गलती दिखाई देती है तो आप शेप टूल पर आएँ और जैसे कि आपको ये पॉइंट यहाँ नहीं बनाना, यहाँ पे बनाना है, तो इस तरीके का सिंबल आएगा, डबल क्लिक कर दें, ये पॉइंट ऐड हो जाएगा। जहाँ पर भी आप पॉइंट ऐड करना चाहते हैं सिंपल डबल क्लिक करें और किसी पॉइंट को डिलीट करना चाहते हैं तो उस पर डबल क्लिक कर सकते हैं या विंडो सिलेक्शन से सेलेक्ट करके डिलीट कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो भी मॉडिफिकेशन वाला काम है वो आप कर सकते हैं और पोजीशन भी चेंज कर सकते हैं। जैसे कि एक पॉइंट आप यहाँ बनाना चाहते हैं, डबल क्लिक करें, एक पॉइंट ऐड हो गया और उसके बाद इसकी पोजीशन थोड़ी सी हम अंदर कर देते हैं तो ये शेप इस तरीके से बन जाएगी। अब मैं इसके अंदर रेड कलर फिल कर देता हूँ जो कि हमने यहाँ चूज़ किया हुआ है, तो इसको हमने फिल कर दिया। राइट क्लिक से आउटलाइन हटा देते हैं और थोड़ा से मूव करके बाहर लेके आते हैं ताकि हम और भी शेप बना सकें। तो यहाँ पर जैसे कि हमें वाइट कलर वाले ग्लॉसी जो इफ़ेक्ट होता है वो क्रिएट करना है तो ये बनाने पड़ेंगे। ये बना दिए, हल्के से ओवल हो गए, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये click and drag, right click के साथ रिलीज किया, कॉपी बन गई और ये यहाँ पर प्लेस कर दिया। तो ये हो गया। अब हमें इसकी जो लीफ है और ये बनानी है, तो अब देखिए यहाँ पर मुझे एकदम राइट टर्न चाहिए, तो ऑल्ट के साथ यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा या विदाउट ऑल्ट भी कर देंगे आप, तो विदाउट ऑल्ट नहीं हो रहा है, ऑल्ट के साथ क्लिक करना पड़ेगा इस ब्लू कलर के पॉइंट पर, तो ये ब्रेक हो जाएगा और पास में ही हमें क्लिक करना है और इस तरीके से हमें ये बना देना है। इसके अंदर आप देख लें कि कौन सा कलर आपको फिल करना है, इस तरीके का कलर फिल कर सकते हैं। और वापस पेन टूल चूज़ करते हैं, हमें ये लीफ भी बनानी है, तो लीफ बनाने के लिए ओवल भी यूज़ कर सकते हैं आप, या इस तरीके से ऑल्ट के साथ क्लिक और ये हमारी लीफ बन गई। आज आई थिंक ये पॉइंट ज्वाइन नहीं हुआ था, इस वजह से ये ऐसा हुआ। तो एक बार क्लिक एंड ड्रैग, ये बन गई। ओके, यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम हो गई है, तो एक मिनट। जैसे अगर आप इस हैंडल को मूव करते हैं तो कर्वेचर चेंज कर सकते हैं, लेकिन मुझे इस डायरेक्शन में चेंज नहीं करना, इसी डायरेक्शन में चेंज करना है। तो इस पॉइंट को मैंने विंडो सिलेक्शन से सेलेक्ट किया, उसके बाद इस वाले आइकन पर हमें क्लिक करना है, क्रिस्प नोड। इससे क्या होता है कि एक ही साइड इसकी एक्टिव रहती है और उसके अंदर आप जो भी मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। और मैं इसको भी इसी तरीके से मॉडिफाई कर देता हूँ ताकि हमारी जो लीफ है वो बन जाए। और इसके अंदर जैसे कि कंट्रोल जेड करता हूँ, कलर पिक कर लेता हूँ एक बार, जैसे कि थोड़ा सा डार्क कलर, आउटलाइन हटा दी उसके बाद इसे सेलेक्ट करके थोड़ा सा मूव करते हैं यहाँ पर और यहाँ पर रखते हैं। अब हमें इसके अंदर एक जैसे लीफ के अंदर लाइंस होती हैं वो बनानी है, तो वो भी आप बना सकते हैं। पेन टूल का यूज़ करें और सबसे पहले मैं ये वाली शेप बना देता हूँ। आउटलाइन हटाते हैं, नहीं तो आपको कुछ दिखाई नहीं देगा। और आई थिंक थोड़ा सा रेड कलर चाहिए। कलर के ऊपर अगर आप क्लिक एंड होल्ड करते हैं तो कलर के शेड देखने को मिल जाएंगे। और ये अब जैसे कि मैंने शेप टूल सेलेक्ट किया और इन पॉइंट्स को मुझे यहाँ पर रखना है इस तरीके से। तो शेप टूल बहुत काम की चीज़ है, इसका आप यूज़ कर सकते हैं टेक्स्ट के साथ भी और किसी भी शेप को मॉडिफाई करने के लिए इस तरीके से भी। अब हम यहाँ से एक इस तरीके से लाइन बना लेते हैं, उसके लिए हम पेन टूल यूज़ करेंगे और एक पॉइंट यहाँ पर, एक पॉइंट यहाँ पर, एस्केप। एस्केप करने के बाद हम यहाँ से आउटलाइन की जो थिकनेस है वो कम कर लेते हैं। इसको मैं पॉइंट टू कर देता हूँ, तो ये इस तरीके से बन गई। और कंट्रोल शिफ्ट क्यू, जिससे कि ये लाइन शेप में कन्वर्ट हो जाएगी। और ये पॉइंट हमें शार्प करना है तो इसके लिए यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे और इन दोनों पॉइंट्स को क्लिक डिलीट, क्लिक डिलीट, तो इस तरीके से डिलीट करना है। और इस वाले पॉइंट से आप इस तरीके से कर्वेचर की जो डायरेक्शन है वो चेंज कर सकते हैं। तो ये हो गया। इन वाले पॉइंट्स की भी हम पोजीशन चेंज कर देते हैं, तो जैसे यहाँ पर मैं इसको प्लेस कर देता हूँ तो ये काफ़ी हद तक ठीक हो गई है। और इसका कलर भी हम थोड़ा सा डार्क कर देते हैं तो ये हो जाएगी। तो इस तरीके से हमने पेन टूल का यूज़ करके बड़े ही इजी मेथड से ये शेप ड्रॉ कर दी है। अब एक विंडो सिलेक्शन बनाएं इस तरीके से और कंट्रोल जी या आप इस आइकन पर भी क्लिक कर सकते हैं, जिससे कि ये एक ग्रुप में कन्वर्ट हो जाएगा और उसे आप बड़े ही इजी वे में इस तरीके से क्लिक एंड ड्रैग करके जहां प्लेस करना चाहें वहां प्लेस कर सकते हैं। और अगर आप साइज़ चेंज करना चाहते हैं तो साइज़ भी चेंज कर सकते हैं, क्योंकि ये वेक्टर शेप है तो आप इसे कितना भी स्केल अप या डाउन कर सकते हैं। उसके बाद अब हम देखते हैं कि क्या ड्रॉ करना चाहते हैं। देखिए इसी तरीके से आप ये जो बल्ब वगैरह है या लेंस है ये भी आप ड्रॉ कर सकते हैं। अब मैं आपको ये जो नोटबुक है ये ड्रॉ करना बता देता हूँ। नोटबुक ड्रॉ करने के लिए हम रेक्टेंगल टूल पर आते हैं और इस तरीके से एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर लेंगे। लगभग नोटबुक के रेशो में ही होना चाहिए। उसके बाद मैं आई ड्रॉपर टूल से ये जो कलर है ये पिक कर लेता हूँ और यहाँ फिल कर देता हूँ। फिल करने के बाद आपको आउटलाइन ये तो आपको हर बार करनी ही पड़ेगी। अब मुझे इसकी एक डुप्लीकेट कॉपी बनानी है तो शिफ्ट की मैंने प्रेस की और इस कॉर्नर से अंदर की तरफ इस तरीके से स्केल करूंगा। राइट क्लिक के साथ रिलीज, कॉपी बन गई। आई ड्रॉपर टूल से हम कलर पिक करेंगे, यहाँ फिल कर देंगे। तो देखिए कलर फिल हो गया है, लेकिन इसकी जो यहाँ पर स्पेसिंग है वो थोड़ी सी ज़्यादा है बजाय साइडों में। तो आपको शिफ्ट की प्रेस करनी है और इस तरीके से ऊपर नीचे की तरफ करना है।
शिफ्ट की प्रेस करने से क्या होता है, देखिए ये वाली साइड भी चेंज होगी जब आप करेंगे तो। तो ये करना है और इनकेस अगर आपको इसके कॉर्नर हल्के हल्के राउंड करने हैं तो शेप टूल चूज़ करें और इस तरीके से आप इसके कॉर्नर्स को भी राउंड कर सकते हैं। तो बस क्लिक करना है उस वाली शेप पर और उसके कॉर्नर को आप राउंड कर सकते हैं। राउंड करने के बाद अब हमें यहाँ पर ये लाइंस ड्रॉ करनी है, उसके लिए रेक्टेंगल टूल और रेक्टेंगल टूल से आप इस तरीके से क्लिक एंड ड्रैग करें और पतली सी हमें लाइन बनानी है, कलर फिल करना है, आउटलाइन हटानी है, बस ये करना है। और शिफ्ट के साथ इस पेज को सेलेक्ट करके सी प्रेस करेंगे जिससे कि ये सेंटर अलाइन हो जाए। तो ये कर ली। अब देखिए हमें लाइन की मल्टीपल कॉपीज़ बनानी है और इस स्पेसिंग के साथ बनानी है। तो आप थोड़ा सा जूम कर सकते हैं और इसको सेलेक्ट करके शिफ्ट के साथ क्लिक एंड ड्रैग नीचे करना है। जितनी स्पेसिंग के साथ आप इसे राइट क्लिक के साथ रिलीज करेंगे जिससे कि इसकी डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट हो जाती है और कंट्रोल डी प्रेस करके आप उसी को रिपीट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप मल्टीपल लाइंस बड़े ही इजी वे में बना सकते हैं। तो लाइंस क्रिएट हो गई, लाइंस का मैं एक अलग से ग्रुप बना देता हूँ, तो इस तरीके से कर सकते हैं, या आप ग्रुप बनाने के बजाय वेल्ड भी कर सकते हैं। तो वेल्ड करेंगे तो इस तरीके से वेल्ड हो जाएंगी। उसके बाद सेंटर अलाइन भी कर दें आप सी और ई दोनों प्रेस करके। ये कर दिया। अब हम ये जो स्पाइरल वाले जो आइकन्स हैं वो भी ड्रॉ कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक सर्कल और इसका कलर आप देख लें कौन सा फिल करना है, और थोड़ा सा मैं इसको बड़ा कर देता हूँ। तो जूम किया, इसी की शिफ्ट के साथ क्लिक एंड ड्रैग थोड़ी सी डार्क कलर वाली टोन हम यहाँ फिल करेंगे। तो कलर पर डबल क्लिक किया और थोड़ी सी डार्क टोन इसके अंदर फिल कर दी, जिससे कि शेडो वाला जो इफेक्ट है वो क्रिएट हो जाए। उसके बाद मैं ये जो स्पाइरल की स्प्रिंग होती है वो ड्रॉ कर लेते हैं और इसका कलर आउटलाइन हटा देते हैं। इसका कलर मुझे थोड़ा सा डार्क करना पड़ेगा, तो ये वाला कलर हम ले लेते हैं और इसको भी आप सेंटर में प्लेस कर दें। इसके भी अगर आपको राउंड करने हैं तो शेप टूल लें और राउंड कर दें, तो इस तरीके से देखने में अच्छा लगेगा। तो ये हो गया। इसकी पोजीशन वगैरह जो भी है आप ठीक कर लें। उसके बाद आप इसका एक ग्रुप क्रिएट कर दें, तो कंट्रोल जी ग्रुप। अब इसकी भी हम शिफ्ट के साथ क्लिक एंड ड्रैग और राइट क्लिक के साथ रिलीज करेंगे और कंट्रोल डी प्रेस करते हुए हम इसकी डुप्लीकेट कॉपीज क्रिएट कर लेंगे। थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ, कंट्रोल डी, इस तरीके से हमने कॉपीज क्रिएट कर लिए हैं। हाँ ठीक है। उसके बाद हम सबको ग्रुप में कंट्रोल जी से ग्रुप या इस आइकन पर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो इस तरीके से हमने इसके अंदर कई सारे ग्रुप बना दिए हैं और इन सबको भी हम एक ग्रुप के अंदर प्लेस कर देंगे। तो control G, I think control F press हो गया, तो ये ग्रुप में कन्वर्ट हो गई है। अब इसे आप बड़े ही इजी वे में मूव कर सकते हैं। स्केल अप करना है स्केल अप कर सकते हैं, स्केल डाउन करना है स्केल डाउन कर सकते हैं। अभी मैं अंडू कर देता हूँ और यहाँ अभी प्लेस कर लेते हैं। अभी इसको थोड़ा सा यहाँ पर रोटेट करते हैं, हल्का सा रोटेट और थोड़ा सा यहाँ पर। ये करने के बाद इसी तरीके से अब हमें बाकी की जो शेप्स हैं वो भी ड्रॉ करनी है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लीफ ड्रॉ कर लेते हैं। तो लीफ ड्रॉ करने के लिए भी आप पेन टूल चूज़ कर सकते हैं और मैं यहाँ से ये जो शेप है ये ड्रॉ करना स्टार्ट करता हूँ। तो क्लिक एंड ड्रैग। आप चाहें तो इसे कुछ इस तरीके से एक्स्ट्रा भी बना सकते हैं और मैं थोड़ा सा कर्वेचर के साथ ही बना देता हूँ। तो ये कुछ इस तरीके से हमने शेप ड्रॉ कर दी है। उसके बाद हम यहाँ पर लाइन भी ड्रॉ कर लेते हैं, उसके बाद ही हम कलर फिल करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक लाइन ड्रॉ कर ली और इसकी जो साइज़ है वो थोड़ी सी हम बढ़ा लेते हैं पॉइंट एट और ये उसके बाद इन सारी लाइंस को आप शिफ्ट के साथ इस तरीके से क्लिक करते जाएं और सेलेक्ट करते जाएं। और जब आप इसे चेक करना चाहें तो क्लिक एंड ड्रैग करके मूव करके देखें कि सारी सेलेक्टेड हैं या नहीं। उसके बाद कंट्रोल शिफ्ट क्यू, जिससे कि ये जो आउटलाइन है वो शेप में कन्वर्ट हो जाए। और उसके बाद इन पॉइंट्स को इस तरीके से शेप टूल से सेलेक्ट करके आप यहाँ सेंटर में प्लेस कर दें ताकि वहाँ गैप ना दिखे, और गैप दिखेगा तो वो अच्छे नहीं लगेंगे। तो ये आप ज़रूर कर लें एक बार। तो मैं यहाँ पर इस पॉइंट को सेलेक्ट करके ऐसे अब मैं इसके अंदर कलर फिल कर देता हूँ। तो आई ड्रॉपर टूल कलर पिक किया और इस तरीके से कलर फिल कर दिया। तो इसका भी मैं एक ग्रुप बना देता हूँ, कंट्रोल जी ग्रुप, और इसको थोड़ा सा हम यहाँ ले आते हैं और सेकंड शेप भी हम ड्रॉ कर लेते हैं। तो मैं थोड़ा सा बाहर से ड्रॉ करता हूँ, क्लिक ड्रैग, ऑल्ट के साथ क्लिक करते हैं क्योंकि मुझे शार्प टर्न चाहिए। उसके बाद इस तरीके से, और ये वाली शेप भी हम ड्रॉ कर लेते हैं। इसको वन पॉइंट और कंट्रोल शिफ्ट क्यू। इसका कलर थोड़ा सा हम डार्क ऑरेंज कलर टोन ले लेते हैं, तो मैं कुछ ये कलर ले लेता हूँ और आई ड्रॉपर टूल से ये कलर हम फिल कर देते हैं। आई थिंक कलर हमें ये वाला ऑरेंज चाहिए तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। इसको भी हमने बना दिया। अब देखिए ये शेप बना दी, बुक भी बना दी, पेन भी बना सकते हैं इसी तरीके से आप, और बाकी की चीज़ें भी बना सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें मैंने बना दी हैं और एक बार मैं यहाँ पर प्लेस कर देता हूँ कुछ इस तरीके से।
और ये बुक भी हो गई और बाकी की चीज़ें जैसे कि ये लाइंस वगैरह हैं ये भी आप बना सकते हैं। तो मैं कुछ शेप ड्रॉ कर देता हूँ और उसके लिए पेन टूल चूज़ करते हैं। क्लिक और ड्रैग, ये हो गया। इसका जो विड्थ है वो इंक्रीज कर देते हैं वन पॉइंट, और चाहे तो थोड़ा सा और भी बड़ा कर सकते हैं वन पॉइंट फाइव। ये हो गया। कंट्रोल शिफ्ट क्यू, उसके बाद इसके ऊपर हम कंट्रोल के साथ एक इस तरीके से सर्कल ड्रॉ कर देते हैं, आउटलाइन हटा देते हैं और इसको इसके ऊपर रख देते हैं। ये हो गई एक शेप और इसी का हम एक ग्रुप बना देते हैं, कंट्रोल जी, और इसको हम मिरर करके और यहाँ प्लेस कर देते हैं कुछ यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर हमने टोटल कई सारी शेप बना ली हैं और इनका ऑर्डर चेंज करने के लिए कंट्रोल पेज डाउन, तो इस तरीके से आप ऑर्डर भी चेंज कर दें। अगर आपने बाद में शेप बनाई है तो ऊपर ही आएंगी। तो ये हो गया। अब देखिए इन सारी शेप्स को मैं इस तरीके से विंडो सिलेक्शन करता हूँ और एक ग्रुप के अंदर प्लेस कर लेते हैं। ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, कंट्रोल जी के साथ ग्रुप। अगर आप इन्हें ग्रुप में कन्वर्ट नहीं करेंगे तो आपको एक एक शेप को अलग-अलग पावर क्लिप करना पड़ेगा। तो ये ग्रुप कर लिया और ये जो रेक्टेंगल है इसी की मैं एक डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट करता हूँ। डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट करने के लिए आप क्लिक एंड ड्रैग और राइट क्लिक के साथ रिलीज कर दिया। आउटलाइन में रेड कर देता हूँ जिससे मुझे पता चल जाए। फिल कलर हटा देता हूँ, तो फिल कलर हटा दिया। या आप चाहें तो इसके अंदर एक अभी के लिए कोई डिफरेंट फिल कलर रख सकते हैं। अ, इन दोनों को मैं सी और ई प्रेस करके इस तरीके से सेंटर अलाइन कर देता हूँ। कंट्रोल पेज डाउन, तो ये भी हो गया। अब ये जो हमने ग्रुप बनाया था इसको हमें सेलेक्ट करना है और object power clip place inside frame और इस फ्रेम के अंदर प्लेस कर देना है। अब आप चाहें तो इस फ्रेम का कलर आप ऑफ कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके का रिजल्ट आ गया। अगर आप इस ग्रुप को डायरेक्ट इस वाले फ्रेम के अंदर क्लिपिंग मास्क करते तो ये जो लाइन है ये आपको दिखाई नहीं देती, ये वाली जो लाइन है वो आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देती। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ इस तरीके से। तो इसलिए मैंने एक और रेक्टेंगल ड्रॉ किया और उसको ब्लैंक कर दिया, उसका नो कलर कर दिया, उसके अंदर मैंने इसको पावर क्लिप कर दिया। अब अगर आप इसे मूव करते हैं तो देखिए सबसे ऊपर ये वाला रेक्टेंगल है तो ये सेलेक्ट होगा और उसके नीचे वाले रेक्टेंगल बाद में सेलेक्ट होंगे। तो ये है। तो अगर आपको कभी भी इसका कलर चेंज करना है तो आपको पहले इसको मूव करना है या इसे राइट क्लिक करके आप चाहें तो हाइड भी कर सकते हैं और उसके बाद इस पर काम कर सकते हैं जब आपका काम हो जाए। और उसके बाद अगर आप हाइड ऑब्जेक्ट को वापस शो करना चाहते हैं उसके लिए आप ऑब्जेक्ट और यहाँ पर आपको हाइड और उसके अंदर शो ऑल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो जो भी आपने हाइड किया होगा वो शो हो जाएगा।
अब अगर आप चाहें तो ये जो आउटलाइन आपको देख रही है इसे भी आप टर्न ऑफ कर सकते हैं। तो ये मैंने कर दिया। अब अगर आप इसके अंदर और चीज़ें ऐड करना चाहते हैं, जैसे कि ये स्टार्स अगर आप ऐड करना चाहते हैं या आप ये जो ब्लॉक से दिखाई दे रहे हैं ये भी आप ऐड करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि ये जो स्टार है वो किस तरीके से आप क्रिएट कर सकते हैं। तो इसे क्रिएट करने के लिए आप चाहें तो कंट्रोल के साथ इस तरीके से एक स्क्वायर ड्रॉ कर सकते हैं और स्क्वायर ड्रॉ करने के बाद शेप टूल सेलेक्ट करें और इस तरीके से राउंड कर दें। तो ये राउंड हो गया और इसकी मुझे इस तरीके से राउंड नहीं चाहिए, अंदर की तरफ ये इस तरीके से राउंड चाहिए। तो यहाँ पर आइकन दिया हुआ है, इस सेकंड आइकन पर आप क्लिक करेंगे तो ये इस तरीके से बन जाता है और इसके अंदर आप जो भी कलर फिल करना चाहते हैं वो कलर फिल कर सकते हैं। और राउंड अगर थोड़े से आपको लगते हैं ज़्यादा हो गए तो आप थोड़ा सा जूम करके और करीबन इतना रख सकते हैं, जिससे कि ये काफ़ी शार्प भी देखने को मिलेंगे। तो ये हो गए और उसके बाद कंट्रोल क्यू प्रेस करके इसे आप कन्वर्ट टू कर्व भी कर सकते हैं। तो ये एक ईजीएस्ट वे है, इसे भी आप करेंगे तो भी काम हो जाएगा। अब जैसे कि मैं इसे डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के साथ यहाँ प्लेस कर देता हूँ, तो एक यहाँ पर, और आप चाहें तो हमने ये जो ग्रुप बनाया था उसके अंदर भी हम इसे पेस्ट कर सकते हैं। तो इसे मैं कंट्रोल एक्स के साथ कट कर लेता हूँ। इस वाली पावर क्लिप पर क्लिक करते हैं और एडिट के अंदर जाकर इसके अंदर हम आ गए हैं। तो यहाँ पर मैं कंट्रोल we करता हूँ तो ये इस तरीके से पेस्ट हो गया है। और उसके बाद मैं इसकी पहले मल्टीपल कॉपीज़ बना देता हूँ जहाँ जहाँ पर मुझे ये बनानी है। तो ये कर लेते हैं पहले, उसके बाद हम इसके कलर वगैरह चेंज करने का काम करेंगे। तो इस तरीके से मैंने रैंडम इनको प्लेस कर दिया है और वन बाई वन इनके अंदर हम डिफरेंट डिफरेंट कलर जो चाहते हैं हम फिल कर देते हैं। इससे ये थोड़ा सा कलर में वेरिएशन आ जाएगा। तो ये हो गए। उसके बाद फिनिश बटन पर क्लिक करेंगे तो ये जो शेप थी वो भी आ गई हैं। और इसी तरीके से आप ये जो ब्लॉक वगैरह हैं वो भी ऐड कर सकते हैं। और क्या है इसके अंदर, और तो ऐसा कुछ है नहीं, ये ब्लॉक ही हैं। और ब्लॉक क्रिएट करने के लिए मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले एक रेक्टेंगल इस तरीके से ड्रॉ करता हूँ, आई ड्रॉपर टूल, यहीं से ये कलर फिल कर देता हूँ। ये थोड़ा सा ज़्यादा डार्क है तो एक बार मैं यही कलर पिक करता हूँ, फिल करता हूँ, यहाँ डबल क्लिक करता हूँ, हल्का सा कलर शेड डिफरेंट कर लेते हैं कुछ इस तरीके का। ओके, और यहाँ पे आप देखें तो दो साइड बाई साइड हैं और एक नीचे सेंटर में। तो इसको थोड़ा सा हम पतला कर लेते हैं, थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, शिफ्ट के साथ क्लिक एंड ड्रैग और इसी तरीके से एक क्लिक एंड ड्रैग। तो ये हो गया, तीनों को हम शेप में कन्वर्ट कर देते हैं। कंट्रोल एक्स कट कर लेते हैं। उसके बाद हमने ये जो पावर क्लिप वाला बनाया हुआ है इसको एडिट करते हैं, कंट्रोल वी से पेस्ट कर देते हैं। तो एक मैंने जैसे कि यहाँ पर रखा, एक यहाँ पर रख लिया, और आप चाहें तो देख सकते हैं कि आपको कहाँ कहाँ रखने हैं। रेफरेंस इमेज में भी आप देख सकते हैं। तो ये हो गया फिनिश और ये भी हमारा बन गया। तो इसी तरीके से आप बाकी की चीज़ें भी बना सकते हैं। हमारी जो डिज़ाइन है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है और क्योंकि ये एक वेक्टर डिज़ाइन है तो आप इसे किसी भी साइज़ में, इसी रेशो में किसी भी साइज़ में प्रिंट कर सकते हैं। आई होप आपको आज का वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। इसी तरीके के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। अब हम मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।